तो आज बाजार की तबीयत कुछ बेहतर दिख रही है ग्लोबल संकेत के आधार पर। <clears throat> आशीष वर्मा की आज तबीयत नासाज इसलिए वो घर पे हैं, तो ये जिम्मेदारी मुझे दी गई है। लेकिन आपको मैं सबसे पहले ग्लोबल तस्वीर दिखाऊंगा क्योंकि वही मैं ट्रैक कर रहा था रात भर। तो वहां जो नतीजों का सिलसिला चल रहा अमेरिकी बाजारों में, वहां कुछ रिजल्ट्स अच्छे आए तो बूस्टअप हुआ, और चूंकि काफ़ी ज़्यादा गिरा था वो, तो वहां से एक पुल बैक बाउंस जिसको टेक्निकल भाषा में कहते हैं वो आया और अच्छी तेज़ी बनी। टेक्नोलॉजी शेयरों में बेहतरीन कारोबार देखने को मिला क्योंकि जितनी उम्मीद थी उतने खराब रिजल्ट सीजन वहां पे टेक्नोलॉजी में भी नहीं जा रहे हैं। <clears throat> इसीलिए आप देखेंगे कि नैस्डैक में अच्छी उछाल है, करीब करीब तीन प्रतिशत की बेहतरीन तेजी। लेकिन एशियाई बाजार इसको बहुत अच्छा क्यों नहीं ले रहे हैं? क्यों? क्योंकि वहां के नतीजों से या वहां के लोकल जो कामकाज हो रहा है उससे एशियाई बाजारों पर बहुत असर नहीं पड़ रहा, बहुत खुश नहीं है वो। वो जो ग्लोबल चिंताएं हैं, ट्रेड वॉर की चिंता, क्रूड की चिंता, जियोपॉलिटिकल, करेंसी, उन सब को देखते हुए ट्रेड कर रहे हैं। और हमारा भारतीय बाजार ये संकेत दे रहा है कि शुरुआत कमजोरी के साथ हो सकती है। हालांकि एसजीएक्स निफ्टी कई बार पलट जाता है, इसमें तय नहीं हो पाता कि वो किस तरह से खुलेगा, लेकिन संकेत यहाँ पे मोटे तौर पे आपको ध्यान रखना चाहिए कि कमजोरी वाले हैं। कुछ कुछ नंबरों पे आपको मैं नजर डालूं। नवंबर की जो पिछली तीन सीरीज रही है 2000 जो अगर आप देखेंगे 15, 16 और 17, बड़ा इंटरेस्टिंग है। देखिए तीन नंबर आपके सामने रखे हैं। 2015 में <clears throat> नवंबर के महीने में 228 पॉइंट गिरावट या पौने तीन प्रतिशत की, 2016 उससे खराब गया साढ़े सात प्रतिशत और 2017 एक दशमलव एक प्रतिशत। अब 2018 का नवंबर हमारे सामने है। इस सीरीज में क्या होगा, क्या बाजार सस्टेन करेगा, चूंकि काफी पिटाई हो चुकी है पहले ही, तो कैसे वहां से बचेगा, क्योंकि अक्टूबर सीरीज में अच्छी खासी धुलाई हुई है। तो डेटा के आधार पे ये बाजार किस तरह से मूव करेगा, मेरे साथ वीरेंद्र है। वीरेंद्र, गुड मॉर्निंग। कल आप एक नंबर बार बार कह रहे थे दस हज़ार एक सौ, दस हज़ार एक सौ बहुत इंपॉर्टेंट है, वो तो बच गया। अब क्या लग रहा है नवंबर सीरीज कैसी जाएगी?
देखिए 10,100 बच गया क्योंकि वो एक क्रिटिकल लेवल था और इस अक्टूबर की सीरीज ने मान के चल मान के चल रही थी कि ये वॉलेट नहीं होगा, ये टूटेगा नहीं, ठीक है, और वो टूटा नहीं। ऑप्शन राइटर्स जो होते हैं, चाहे वो पुट बेचने वाले या फिर कॉल राइटर्स, जो कि दायरा एक्सपेक्ट कर रहे थे वो यही था। हालांकि जो एक्सपेक्टेशन थी उससे अगर आप देखें करीब पचास अंक नीचे आंकड़ा था, लेकिन मैं ये कहूँगा कि ओवरऑल ये सीरीज़ बहुत डैमेज करने वाली थी और ये वर्स्ट सीरीज़ थी, थर्ड वर्स्ट सीरीज़। अगर पूरे भारतीय डेरिवेटिव मार्केट्स के इतिहास में देखें ना तो तीसरी सबसे खराब सीरीज थी। लेकिन नीरज जी आगे चलते हुए फैक्टर्स क्या क्या है, देखिए रोल ओवर्स जो हुए, मैं आपको बताऊं, निफ्टी में रोल ओवर हुआ 75 परसेंट, पिछली चार सीरीज का सबसे बेहतरीन roll over, roll over long side पे हुए। निफ्टी बैंक में लगभग लगभग 78 परसेंट पिछले चार सीरीज के अच्छे रोल ओवर।
कॉस्ट अच्छी थी रोल ओवर लॉन्ग साइड पे हुई, लेकिन याद रखिए ये जितना रोल ओवर है ना नीरज जी इंडेक्स में, ये हेज रोल ओवर है, ये लॉन्ग पोजिशंस को हेज करने के लिए।
हेज करने के लिए।
लेकिन आप तमाम स्टॉक फ्यूचर्स को देखें ना तो वहां पे शॉर्ट पोजीशंस रोल हुई हैं, मंदी की पोजीशंस रोल हुई हैं। मेरे को डेटा जब मैंने देखा ना, मुझे लीडरशिप क्राइसिस लगा। मैंने कहा यार यहां से अगर पुल बैक आना है तो कौन ले जाएगा ऊपर, उसकी उसका अभाव लगा। आज आईसीआईसीआई बैंक के नंबर्स आने, आईटीसी के नंबर्स आने, आईसीआईसीआई चार्ट के लिए अच्छा है, डेटा वाइज अच्छा है, लेकिन नंबर्स के बाद ये क्या करेगा मेरे को नहीं मालूम है। तो मेरे को एक लीडरशिप का अभाव नजर आया कि किसके सहारे पुल बैक आएगा। मैं पुल बैक राइट कहां से करूं, इंडेक्स इटसेल्फ तो नहीं जा सकता ना ऊपर। दूसरी बात यह है कि एफ I S के आंकड़े बहुत खराब है। कल भी अगर आप देखें तो उनकी तरफ से कैश की सेलिंग हुई है, इंडेक्स में जो उन्होंने सेलिंग करी है, मेरे को लगता नहीं है कि शायद वो और पच्चीस हजार करोड़ रुपए की सेलिंग उन्होंने कैश में अक्टूबर की सीरीज में करी है।
बिकवाली हुई। अच्छा, कल की जो कैश की उनकी सेलिंग है उसके सामने डीआईआई की उतनी अच्छी बाइंग नहीं आई, ये ये एक चिंता है।
हम्म। बाइंग नहीं है, बाइंग नहीं है। अगर आप देखिए ना, मैं इनफैक्ट अगर आप नेट कैश को देखें जो गया बाजार से, वो करीब करीब ग्यारह सौ सत्तावन करोड़ रुपए का था।
हम्म हम्म हम्म
और देखिए दस एक सौ की इंपॉर्टेंस है ऑप्शंस के मुताबिक, लेकिन अगर वो वॉलेट होता है तो दस हजार की साइकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस होगी, लेकिन मेरे लिए नहीं है वो। उसके नीचे सबसे क्रिटिकल लेवल है 9800 और उसके बाद है 9500 ऑप्शंस के मुताबिक, ठीक है। और मैं मानता हूं कि अगर बाजार को टिकना है, हालांकि देखिए जब चुनाव का टाइम आ रहा है और जो खबरें चल रही हैं वो अच्छी तो नहीं है, अब नीरज जी समझते हैं आप, है ना, वो अच्छी नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अगर इस बाजार को नीचे रुकना है तो मेरे ख्याल से एक बार 9800 जाएगा और इंट्राडे में या फिर कभी एक दो दिन में इतना वोलेटाइल होकर एक नीचे बड़ा स्विंग लगा के कहीं टिके तब बेस बनेगा, अदरवाइज नहीं। देखिए अभी तक प्राइस इस लेवल पे सस्टेन हो रहा है और कंफर्टेबल है। आप कह रहे हैं दस दो सौ लीजिए साहब हो गया, दस एक सौ लीजिए साहब हो गया, टिक रहा है यहाँ पे, कंफर्टेबल है, पुल बैक नहीं है। तो मैं शॉर्ट जाऊंगा, आप यकीन मानिए, मेरे को जो प्राइस स्क्रीन पे दिखाई, शॉर्ट जाऊंगा और याद रखिए शॉर्ट को सिक्योर करने का लेवल होगा दस दो सौ अस्सी।
हम्म हम्म तो आप क्या कह रहे हैं आज बेच के चलना चाहिए। दस दो सौ अस्सी का शॉर्ट सिक्योर
हाँ, इसके ऊपर जाए कवर कर लें, नीचे आए फिर शॉर्ट करें।
नीचे आए तो फिर शॉर्ट कर। अच्छा, एक चीज और यहाँ पे जो वीरेन हल्के में इशारा कर रहे थे पॉलिटिकल, वो एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट है। चुनावी मौसम शुरू हो चुका और इस नवंबर के महीने में पोलिंग शुरू हो जाएगी पांच राज्यों की, और इस समय जो दिल्ली में हो रहा है सीबीआई वीबीआई को लेकर के, इससे भी थोड़ा सा एक राजनीतिक अस्थिरता का माहौल बनता है। पॉलिटिकली बहुत ज़्यादा जिसको कहते हैं ना अस्पष्टता है कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, ये भी एक बड़ा फैक्टर है। आप जो कह रहे हैं ये बाजार इसको एक्चुअली मानता है कि ये दिक्कत है यहाँ पे।
आप देखिए 2013 में एग्जैक्टली यही स्टोरी थी, उस टाइम बीजेपी विपक्ष में थी, है ना, हवाएं इनके पक्ष में थी, चुनाव ये राज्यों के जीते थे।
करेक्ट, यस,
इस बार हवाएं इनके पक्ष में नहीं है। उस वक्त हम अट्ठावन सौ पे थे, हम अट्ठावन सौ से इकसठ सौ गए थे। क्यों? क्योंकि हवा इनके पक्ष में थी। इस बार <laughs> आप दस हजार पे खड़े हैं।
एक्चुअली तो
एग्जैक्टली ये मेरे को नीरज जी बताऊं, ये जो मैं राजनीतिक विशेषज्ञ नहीं हूँ, लेकिन मैं स्क्रीन पे पढ़ के जो आप लोग चर्चा करते हैं आवाज़ अड्डा वगैरह में, मुझे कंफर्ट नहीं मिल रहा था।
तो ये ये भी एक फैक्टर ध्यान में रखना चाहिए। लेकिन एक और राय लेते हैं, मेरे साथ है श्रीकांत चौहान कोटक सिक्योरिटीज के। श्रीकांत गुड मॉर्निंग। आज बाजार की स्थिति क्या कुछ बदलेगी? क्योंकि देखिए क्रूड, कभी क्रूड देखता है मार्केट, कभी डाउ देखने लगता है, फिर कभी करेंसी देखने लगता है। तो आज क्या डाउ को देख के कुछ संभलेंगे, खरीदारी करेंगे आप क्या?
गुड मॉर्निंग नीरज जी। देखिए, मुझे लगता है कि मार्केट जो करंट एक जो जोन है वो काफी अनसर्टन जोन है और अनसर्टन जोन में जो उसका जो प्रिवेलिंग ट्रेंड होता है, जैसे डाउन ट्रेंड है, उसी ट्रेंड को वो पकड़ के ट्रेड करते रहता है। नो डाउट कि क्रूड और करेंसी ये दोनों अपने फेवर में है और इनफैक्ट ये पूरे हफ्ते से वो अपने फेवर में है, लेकिन फिर भी हम जितने भी ऊपर खुल रहे हैं हम नीचे आ जाते हैं। और जैसे भी वीरेन ने बताया, वैसे मुझे लग रहा है कि मार्केट एक बार क्या करेगा, 9950, 9900 या 9850 उस जोन में जाके उसके बाद ही वो स्टेबल हो सकता है। पर वहां पे स्टेबल होने के जो आसार है वो काफी हाई लेवल के, क्योंकि मार्केट जो ओवरऑल अगर आप R S I, R O C को देखते हो तो वहाँ पे एक पॉजिटिव डाइवर्जेंस बना है। तो ये क्लियरली इंडिकेट करता है कि हम एक बार 9950 को ब्रेक करेंगे, वहां पे कहाँ पे एक रिवर्सल फॉर्मेशन बनेगा, उसके बाद हमें अच्छी तेजी देखने को मिलेगी, जो बाउंस बैक की होगी, लेकिन काफी बड़ी तेजी देखने को मिलेगी। और जैसे रोल ओवर के बारे में मुझे उन्होंने बताया, मुझे वही लग रहा है कि उसमें काफी सारा हेज है, काफी सारा शॉर्ट है।
जी।
अगर शॉर्ट टर्म व्यू से देखना है तो मुझे लग रहा है कि मार्केट दस हजार एक सौ नब्बे या दो सौ के करीब अगर वापस देखने को मिलता है किसी रीजन से, यूएस की वजह से, तो वहां पे शॉर्ट करना चाहिए दस हजार दो सौ पचास के स्टॉप लॉस के साथ।
जी।
टारगेट रहेंगे दस हजार पचास या साठ के।
बिल्कुल, तो शॉर्ट की कॉल है श्रीकांत। श्रीकांत फटाफट बताएं अगर कोई स्टॉक आइडियाज हैं आपके।
स्टॉक्स में मुझे लग रहा है कि फार्मास्यूटिकल्स चल सकते हैं। सन फार्मा में अच्छा लग रहा है, अच्छा करेक्टेड है। स्टॉप लॉस रहेंगे 545 के और टारगेट्स रहेंगे 575 के। बिकवाली करनी चाहिए यस बैंक में, 198 200 के करीब का क्लोज है, टारगेट्स है इसमें 185, 183 के और स्टॉप लॉस रहेंगे 205 के।
जी। तो दो कॉल यहाँ पे, एक बेचने की और एक खरीदने की। सारे लेवल्स आपके स्क्रीन पे। कुछ और कॉल्स बताते हैं आपको। विकास सालुंखे हैं निर्मल बंग के, उनका मानना है कि हिंडाल्को में बेच के चलना चाहिए और यहाँ पे ये इनका मानना है कि टारगेट आप यहाँ पे 210 का लेकर इसको बेचिए। समित चौहान है एंजल ब्रोकिंग है और इनका मानना है कि आईजीएल में खरीदारी करनी चाहिए, गैस शेयरों में थोड़ी मूवमेंट दिख सकती है, टारगेट 266 का होगा। और मोतीलाल ओसवाल के राहुल शाह का मानना है कि इंडिया बुल्स में बेचना चाहिए, इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस 640 के लक्ष्य को लेते हुए। लेकिन ये तो सब थी कॉल्स और खबरों के आधार पर बहुत सारे शेयर आज मूव करेंगे और ये बताने के लिए मेरे साथ हेमंत जुड़ चुके हैं। हेमंत वेरी गुड मॉर्निंग, बताइए कौन कौन से शेयर्स हैं जहां पे आज आपकी नजर है और जो मूव कर सकते हैं खबरों के आधार पर?
गुड मॉर्निंग नीरज, फोकस पर रहेगा येस बैंक, जिसके नतीजे कल बाजार बंद होने के बाद आए हैं। और देखिए सबसे बड़ी दिक्कत है कि प्रोविजनिंग बढ़ गई है।
450 करोड़ से बढ़कर ये 940 करोड़ रुपए की इन्होंने प्रोविजनिंग करी है। ग्रॉस एनपीएस बढ़ रहे हैं, यानी एसेट क्वालिटी को लेकर चिंता बरकरार है। और वो ओवरहैंग तो अभी भी है ही, राणा कपूर साहब के जाने का नया सीईओ कौन होगा, वो कहाँ आएगा, कब आएगा, वो एक अनसर्टेनिटी बनी हुई है। तो येस बैंक का स्टॉक नेगेटिव साइड पर ध्यान रखिएगा, नजर रखिएगा भारती एयरटेल के ऊपर। और देखिए यहाँ पर आ, अगर आप अफ्रीका के कारोबार को देखें तो सुधार देखने को मिला है। ध्यान रखिए दो दिन पहले ही अफ्रीका के कारोबार में स्टेक सेल की खबरों पर भागा था, लेकिन नतीजे इतने इंटरेस्टिंग नजर नहीं आ रहे हैं। तो आज यहां पर थोड़ा प्रेशर देखने को मिल सकता है भारती एयरटेल में। नजर रखिएगा आज पीएसयू बैंकों के ऊपर, और ये पॉकेट आउट परफॉर्म कर सकता है। कल देखिए एक छोटी सी बैंक ने नंबर्स पेश किए, उसमें सुधार देखने को मिला। और आज ये जो खबर आपकी स्क्रीन पर इस समय आई है ये बहुत इंटरेस्टिंग है। एसआर अब कह रहा है कि एसआर स्टील के लिए वो चौवन हजार तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए वापस करने के लिए तैयार है। और देखिए अब से पहले क्या था, अब से पहले यह था कि वेदांता कह रहे थे कि हम एक ऊंची बोली लगा रहे हैं, आर्सेलर मित्तल साहब ने तो आ, अपना पुराना बकाया उत्तम गैलवा का चुकाने के बाद वो कहा कि हम भी इस रेस में हैं। तो अब तक इनके एसेट्स को खरीदने के लिए दो दूसरी कंपनियां रेस में थी और जंग चल रही थी। अब देखिए ये ग्रुप खुद कह रहा है कि हम सबसे ज्यादा पैसा पूरा चुका देते हैं। तो देखिए ये लड़ाई चलती रहने वाली है। अब इसमें जिन्होंने पहले बोली लगा रखी थी वो कहेंगे कि इन्होंने जाती करी है, हम इतना खर्चा कर चुके हैं इस पूरी प्रक्रिया के तहत और इस कंपनी को खरीदना चाहते हैं, और अब एसआर वापस से आ गया है। लेकिन आप देखिए फायदा किसका होगा, फायदा होगा बैंकों का। हो सकता है आर्सेलर मित्तल एक और ऊंची फिर से बोली लगा दें, हो सकता है वेदांता उस बोली को मैच करने आए, लेकिन पीएसयू बैंकों की जीत होगी, एसबीआई की जीत होगी, पीएनबी की जीत होगी और आईसीआईसीआई बैंक जिसका बड़ा एक्सपोजर है एस्सार स्टील पर, इनके लिए एक बहुत अच्छी खबर है। तो फिर बैंक निफ्टी पर भी नजर रखिएगा।
तो ये इतने सारे स्टॉक्स हैं जहां पे खबरों के आधार पर आपको नजर रखनी है, लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा ब्रेक लेते हो। ब्रेक से लौट के आएंगे तो आपको कमोडिटीज की भी स्ट्रेटजी बताएंगे। स्वागत है एक बार फिर से आपका और ब्रोकरेज रिपोर्ट देखते हैं। सोनम मेरे साथ है। सोनम बताइए फटाफट।
गुड मॉर्निंग नीरज। तो सबसे पहले मारुति टारगेट्स बनाए रखे हैं अभी भी ब्रोकरेज हाउसेस ने। सीएलएसए ने 9200 का टारगेट दिया है, मॉर्गन स्टैनली ने 8725 का लक्ष्य दिया है। येस बैंक पे टारगेट कट्स आया है तो मैक्वारी ने 416 से लक्ष्य को घटाकर 310 का दे दिया है और सीएलएसए ने 450 से लक्ष्य को घटाकर 300 का कर दिया है। जेएसडब्ल्यू स्टील को डाउनग्रेड किया है सीएलएसए ने, बाय से सीधा अंडर परफॉर्मेंस की रेटिंग, टारगेट घटा दिया है, 410 से 375 का लक्ष्य कर दिया है। सीएलएसए ने पीवीआर पे भी अपना टारगेट घटाया है, एक वन सिक्स नाइन जीरो से टारगेट को घटाकर 1540 का लक्ष्य कर दिया है। बाय की रेटिंग लेकिन मेंटेन कर रहे हैं। फाइनली भेल इस पर पॉजिटिव टारगेट्स अभी भी बने हुए हैं। मैक्वारी ने 64 का टारगेट दिया है और जेफरीज ने 70 का टारगेट दिया है।
तो ये ब्रोकरेज रिपोर्ट है और फटाफट आपको कमोडिटी की स्ट्रेटजीज बता देते हैं। यहाँ पे एमसीएक्स गोल्ड में खरीदारी की सलाह दे रहे हैं और इसमें <clears throat> इकतीस हज़ार सात सौ पचास के आसपास यह ट्रेड करा, बत्तीस हज़ार का आपको लक्ष्य लेना चाहिए एमसीएक्स में। लेकिन क्रूड बेचने की सलाह है और यहाँ पे लक्ष्य है आपका 5060 के स्टॉप लॉस के साथ 4900 पे। और डॉलर रुपी ये पेयर आपको ट्रेड करना है, तिहत्तर चालीस के आसपास है, तिहत्तर के टारगेट के साथ इसको सेल करें। तो ये हो गई कमोडिटी स्ट्रेटजीज। और इसी के साथ हमें इजाजत दीजिए, लेकिन आप कहीं जाइएगा मत क्योंकि स्टॉक ट्वेंटी ट्वेंटी इसके तुरंत बाद।